तो पिछली वीडियो में हमने बात किया था exercise 6.3 question number 1 and 2 को हमने solve किया था और आज की वीडियो में हम बात करेंगे question number 3 का अगर आपने हमारा पिछली वीडियो नहीं देखा है तो link आपको मिल जागा description में आप वहाँ जाकर देख सकते हैं complete playlist tab label है उसके लिए तो आप वहाँ से भी solve कर सकते हैं आईए question number 3 को देखते हैं question number 3 क्या कहता है find the difference अब आपको difference निकालना है क्या है difference 14 minus 13.5 तो यहाँ पर आपको difference निकालना है और मैंने आपको method बताया था कि आप दो method बताया था आपको एक हमारा horizontal method होता है और एक हमारा vertical method था vertical method में आप इस questions को कुछ इस तरीके से solve करेंगे 13.5 और horizontal method में हम इसे इस तरीके से solve करेंगे 14.0 minus 13.5 तो मैंने आपको कहा था कि preferred करो horizontal method को ताकि आप vertical method से भी solve कर सकते हैं कहीं कोई problem नहीं है तो आएए मैं question number 3 complete आपको vertical method से ही करके दिखाता हूँ 14 में से आपको क्या करना है ये 14 minus 13.5 है सबसे पहले आपको क्या करना है इसे like decimal में convert करना है तो point के बाद एक 0 लगाना है अब आप देखिए ये आपका 10 है ये आपका 5 है क्यों 10 मैंने कैसे कह दिया क्योंकि ये 1 इससे borrow ले लेगा 4 से तो ये 10 हो जाएगा 10 minus 5 हमारे पास क्या आएगा 5 के बाद हम point लगा देंगे आपको कि 4 ने borrow की दिया था इसे तो ये 4 जो है वो 3 में convert हो जाएगा 3 minus 3 आपका 0 आजाएगा 1 minus 1 आपका 0 आजाएगा तो answer क्या बना 0.5 तो answer क्या हो गया 0.5 question number second को देखते हैं what is the question number second question number second कहता है 19.79 क्या है 19.79 minus 12.50 minus 12.50 तो यहाँ पर 9 में से 0 को minus कीजिएगा तो 9 आएगा आएगा आपके पास ठीक है उसके बाद आप 7 में से 5 को minus कीजिएगा 2 आएगा आपके पास फिर यहाँ पे आप point लगा देजिए फिर आपको क्या करना है 9 में से 2 को minus करना है तो 7 आएगा यहाँ पे और 1 में से 1 को minus करना है तो कुछ नहीं तो 7.29 यह आपका answer हो जाएगा next question number third को देख लेते हैं question number third क्या कह रहा है 21.314 21.314 में से आपको क्या करना है 8.567 को subtract करना है तो देखें 4 में से 7 को minus हम नहीं कर सकते हैं तो 4 यहाँ से बोरो करेगा तो 14 हो जाएगा 14 में से 7 को minus करेंगे तो 7 हो जाएगा अब यह हमारा 0 हो चुका है तो यहाँ से बोरो लेगा तो 12 12 में से 5 मैंस करोगे तो 7 हो जाएगा अब यह 0 हो गया 0 में से 8 मैंस नहीं हो तो 10 हो जाएगा 10 में से 8 मैंस करेंगे 2 हो जाएगा 2 हमारा 1 में convert हो जाएगा तो यह रहेगा आपका answer question number fourth को देखते हैं क्या कहता है तो उधार मंग लिजे 4 से, यह 10 हो जाएगा, 10-8 करेंगे, तो 2 आजाएगा, यहाँ पर पॉइंट दे दीजिए, अब यह 3 में से 9- नहीं होगा, तो यह भी उधार लेगा, यह 13, 13 में से 9- करेंगा, तो 4 हो जाएगा, और 3 में से 1- कर देंगा, तो 2 हो जाएगा, क्योंकि 3 ने बहुरो दे दिया था, तो 24.204 आजाएगा, 5th questions को देख लें, question number 5 क्या कहता है, आइए question number 5 को देखते हैं, 100.08, 100.08 में से क्या minus करना है, 56.32 को minus करना है, तो चलिए 8 में से 2 को minus करते हैं, तो 6 आजाएगा, 10 में से 3 को minus करेंगे, तो 7 आजाएगा, ठीक है, और यह हमारा 9 हो जाएगा, 9 में से 6 को minus करेंगे, तो 3 हो जाएगा, यह भी 9 हो जागा 9 में से 5-4 हो जागा एक ने बोरो दे दिया तो कुछ बचा ही नहीं तो 43.7 हो जागा 6 questions को check करते हैं जो question number 6 है 165.07 में से आपको क्या करना है 78.934 को माइनस करना मैंने पहली बताया था कि सबसे पहला काम होता है कि आप इसे क्या करें लाइक decimal में convert कि जाब एक 0 डालकर इसको like decimal में convert कर दिया अब 0-4 करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा 0-4 अगर आप 4 करते हो तो 0-4 होगा नहीं तो यह बोरो लेगा तो 6 10 हो जाएगा तो 6 आजाएगा और यह वन जो है यह सॉरी एंस अ मिस्टेक हमें 14 हाँ 14 में से 8 को आइस के तो 6 हो जाएगा और यह हमारा 5 15 नहीं जाएगा 15 में से 7 को मैस करेंगे तो 8 आजाएगा ठीक है तो यह हमारा हो जाएगा 86.135 136 तो यह रहा solution question number 13 का आएगे देखते हैं अगले questions को और अगला question क्या है हमारे सामने अगला question का में बता रहा है कि आपको solve करना है subtraction फिर से subtraction है question क्या कह रहा है rupees 9.25 from rupees 65.05 आमें साथ धन लखेगा जब यह from लिखता है इसका मतलब होता है इस number में से इस number को minus करना है subtract करना है तो इसको अगर मैं questions में convert करूंगा तो यह हमारा हो जाएगा 65.50 minus 9.25 और यह सारे information हमारे rupees में दिये को है ठीक है तो subtract करते हैं तो 0 में से पहले 5 को minus किजिए आपको पास 5 आ गया 5 में से 2 minus होगा नहीं क्योंकि 0 में से 5 नहीं हो तो 10 हो जाते हैं में से 4 हो जाएगा 4 में से हमने 2 minus किया तो 2 आ जाएगा पॉइंट दे दिया 5 में से 9 minus नहीं होगा तो 15 में से 9 minus होगा तो 6 हो जाएगा और 6 हमारा 5 बन जाएगा तो यह rupees 56.25 आ जाएगा कोशन लमा सेकशेंड को देख्ते हैं यहां पर क्या कह रहा है कह रहा है कि rupees 83.75 sorry rupees 83.75 को minus करना है 900 में से तो आप क्या करोगे आपको पहले लिखना होगा 900 –at 3.75 अब यह क्योंकि रूपीज है तो मैं यहां यह पर lleगा जता हूँ आप मैं इनको like decimal में convert करने के लिए point के बाद दो 0 लगा दूँगा और आप चलिए माइनस करते हैं तो answer क्या जाएगा? 0 में से 5 को आप माइनस नहीं कर सकते हैं तो 10 बनेगा, ये 9 बनेगा 9, 9, 8 ठीक है? ध्यान रखेगा तो 10 में से हमने 5 को मानिस किया, तो 5 आजाएगा, 9 में से 7 को मानिस किया, तो 2 आजाएगा 9 में से 3 को मानिस किया, तो 6 आजाएगा, और 9 में से 8 को मानिस किया, तो 1 आजाएगा और 9 हमारा 8 हो चुका तो 860.25 हो जाएगा next question number third को दिखते हैं क्या कहता है 5 kg 20 ग्राम तो 9 kg 500 में से 9 kg 500 ग्राम में से हमें minus करना है 5 kg 20 ग्राम को 5 kg 20 ग्राम को सबसे पहले हम 20 ग्राम को अगर हम kg में convert करेंगे तो हमें divide by 1000 करना परेगा और यह हमारा 0.020 हो जाएगा तो आएब इसको point में लिखते है 9 kg 500 ग्राम का मतलब हो गया 9.500 kg ठीक है minus करना है इसमें से क्या minus करना है 5 kg 20 ग्राम का मतलब हो गया 5.020 kg ठीक है तो अब minus कर देते हैं 10 में से 0 को minus करेंगे तो 8 आजाएगा यह 9 में से 2 को minus करेंगे और 4 ने क्योंकि उधार बात रखा था तो यह 4 हो गया और 5 से उधार बात था तो यह 4 हो गया होगा 4 में से 0 को minus करेंगे तो 4 आजाएगा point का point 9 में से 5 को minus करेंगे तो 4.478 kg 4.478 kg कह सकते हो या आप इसे 4 kg 478 ग्राम कह सकते हो चिक है तो आज़े next questions को देखते हैं इसके बाले मैं इसके इनको clear कर लेता हूँ वीडियो पाउल्ज करके आप देख लीज़ेंगे question no.4 को देखते हैं क्या कहता है 28 meter 23rd centimeter 28 meter और 23rd centimeter को हमें क्या करना है 28 meter 23rd centimeter को subtract करना है किसमें से हमें subtract करना है 30 meter 5 centimeter में से 28 meter 23rd centimeter को subtract करना है अब यह 5 centimeter को हमें क्या करना होगा point में convert करना होगा तो यह हमारा हो जाएगा 30.05 क्योंकि 5 को अगर आप 100 से divide करोगे तो 0.05 आता है तो इस तरीके से यह आपका fraction convert हो जाएगा और अब जो यूनिट बनेगा वो meter हो जाएगा में से 28.23 meter को minus करना है अब 5 में से 3 को minus कर दीजिए तो 2 हो जाएगा यहां पे meter लिख जाते है 0 में से 2 minus नहीं होगा तो 0 से borrow नहीं हो पाएगा तो 3 borrow देगा 10 यह 9 और यह 10 तो 10 में से 2 जाएगा तो 8 हो जाएगा अब यह 9 हो गया 10 में से 8 गया तो पॉइंट पर पॉइंट लगा दीजिए 1 आ जाएगा और यह 2 में से 2 जाएगा तो 1.82 meter हो जाएगा लास्ट कॉश्यन है 100 डिग्री से 100 डिग्री से 100 डिग्री संटिगेट से हमें क्या करना है मैनस करना है 44.6 सबसे पहले आप इसको लाइक टम में कनवर्ट कर दीजिए 100.00 में से 44.6 को मैनस करते है 00 के जाएप एक ही 0 लगाईए क्योंकि 2 0 नहीं लगाने के जगत है 10-6 हमारे यहां पर 4 आ गया डिग्री संटिगेट अपलिग दीजिए पॉइंट लगा दीजिए अब यह 9 है 9 में से 4 जाएगा तो 5 9 में से 4 जाएगा 5 तो 55.4 डिग्री संटिगेट हो जाएगा ठीक है तो यह रहा कॉशन नमर 4 का भी सब्सक्राइब आईए कॉशन नमर 5 को देखते हैं कि क्या कहता है सिंप्लिफाइ करना है सिंप्लिफाइ कैसे करेंगे जड़ा सा इसको समस्ते हैं आपके पास कॉशन क्या है सिंप्लिफाइ करने का 9.756 माइनस 6.28 पलस 3.9 सबसे पहला काम है आपके लिए कि आप इन सभी डेसमल्स को लाइक डेसमल्स में कनवर्ट करें यहां पर लाइक डेसमल्स बनाने के लिए हमें तीन डेजिट चाहिए डेसमल्स पॉइंट के बाद यहां हमारे पास सिर्फ दो ही डेजिट है तो मैंने एक जीरो लगा दिया यहां हमारे पास सिर्फ एक डेजिट है इसके पहले भी plus का सही है तो हम इन दोनों को add करेंगे पहले तो मैं 9.756 plus 3.900 minus 6.280 में इसे convert करेंगा अब मैं add करता हूँ 6 plus 0 हमारा 6 हो जाएगा ये 6 और 0 को add करेंगे 5 plus 0 हमारा 5 हो जाएगा 7 plus 9 हमारा 16 होता है 0.1 point आजाए करी हो गया 9 plus 3 12 and 1 13 points minus 6.280 अब आपको इसमें से subtract करना है तो subtract करने के लिए हम यहाँ से क्या करते हैं हमारा ये 5,6 है 6 में से 0 को minus करेंगे तो हमारा 6 आएगा 5 में से 8 minus नहीं होगा तो 15 में से 8 minus करेंगा तो 7 आजाएगा ये 5 में से 2 minus करेंगा तो 3 आजागा यहाँ पर point हो गया 13 minus 6 हमारा 7 आजागा तो ये answer आपका पनी था चीक है आज़े next questions को देखते हैं question number second को देखते हैं question number second क्या कह रहा है हमें कह रहा है कि 11.6 11.6 minus 9.875 plus 5.7 अब फिर से वही बात आगई सबसे पहले हमें इनके like decimals में इसे हमें convert करना परेगा अब 9.875 में हमारे पास क्या है तीन decimal digit है बागी दोनों number में single decimal digit है तो मैं उनको क्या करता हूँ like decimals में convert कर दता हूँ और like decimal में convert करने लिए मैंने क्या क्या यहाँ पर 2 0 लगा दिया अब मैं क्या करूँगा दो positive number को पहले add कर दूँगा तो add करते है 0 प्लस 0 हमारा 0 हो जाएगा कि यह 0 हो जाएगा 6 प्लस 7 13 हो जाएगा 1 carry आगे हमारे पस 5 प्लस 16 प्लस 17 हो जाएगा और यह 17 प्लस 9.875 अब आप इसमें से subtract कीजिएगा तो subtract कीजिएगा तो यह देखिए यहाँ पे subtraction क्या होगा 0-5 आप कर नहीं पाओगे तो आप भूरो करना पर एगा तो 10-5 हो जाएगा यह 9 हो चुका होगा क्योंकि इसने भी तो इससे लिया था पहले तो इसने लिया फिर इसने दिया तो 9 में से 7 को minus करेंगे तो यहाँ पे 2 आजाएगा 2 में से 8 आप minus नहीं करका होगे तो फिर यह आप इससे लोगे तो यह 12 minus 8 हमारा 4 हो जाएगा और यह हमारा 6 6 में से 9 minus नहीं होगा तो 16 में से 9 को minus करेंगे तो 7 तो 7.425 यह आपका answer वीडियो को पहुँच करके आप देख लीजेगा आगे next questions को देखते है question number third question number third में क्या कह रहा है 0.988 ठीक है plus 2.134 minus 2.12 सबसे पहला काम है कि मैं इनको like decimals में convert कर देता हूँ मैंने एक 0 लगा दिया अब यह दोनो positive number है तो मैं पहले इनको add करूँगा तो 8 plus 4 करेंगे तो यह 12 आजाएगा 8 plus 3 11 plus 1 12 आजाएगा 9 plus 1 10 plus 1 11 आजाएगा 2 plus 1 3 हो जाएगा और इसमें से हमें क्या करना है 2.120 को minus करना है तो 2 में से 0 को minus करते हैं 2 में से 0 को minus करेंगे question number 4, क्या कहता है, कहता है कि, 4.356, minus 3.25, plus 6.23, तो सबसे पहले, इसको light decimal में convert कर देते हैं, यहां भी एक 0 लगा देते हैं, यहां भी एक 0 लगा देते हैं, इसके बाद हम क्या करेंगे, अब हम इन दोनों को पहले एक साथ करेंगे, तो मुले एक साथ इनका sum up होगा, 4.356, plus 6.23, 0, और minus 3.25, 0, तो आए बिसको add करते हैं, 6 plus 0 हमारा 6 हो जाएगा, 5 plus 3 हमारा 8 हो जाएगा, 3 plus 2 5 हो जाएगा, और 4 plus 6 हमारा 10 हो जाएगा, minus 3.25, 0, आप आपको subtract करने के ज़रोत है, यह ज़रा सा subtraction करते हैं, यह हो जाएगा, 6 minus 0 हमारा 6 हो जाएगा, 8 minus 5 हमारा 3 हो जाएगा, 5 minus 2 हमारा 3 हो जाएगा, पॉंट दे दिये, 10 minus 3 हमारा 7 हो जाएगा, 7.336, लास्त क्वेश्टन, सेकंड लास्त क्वेश्टन को देखते हैं, question number 5 को देखते हैं, कि कैसे आप question number 5 को solve करोगे, question number 5 कहता है, 3.895 plus 0.43 minus 2.1, तो सबसे पहला काम क्या है, like decimals को, यहाँ एक 0 लएगा, यहाँ पर 2 0 लएगा, so that decimal point के बाद, हमारे पास total 3 digit हो, अब हम इन दोनों positive number को पहले क्या करेंगे, sum up करेंगे, तो चलिए sum up करते हैं, 5 plus 0 हमारा 5 आज़ागा, 9 plus 3 हमारा 12 हो जाएगा, 8 plus 4, 12 plus 1, 13 हो जाएगा, और 3 plus 1, 4 हो जाएगा, इसमें से हमें क्या करना है, 2.2100 को माइनस करना है, तो 5 में से 0 को माइनस करोगे, तो यहाँ पर 5 आएगा, 3 में से 0 को माइनस करेंगे, तो 2 आजागा, 4 में से 2, तो आपका फानली अंसर आगा, 2.225, चलिए आखरी क्वेश्चन देखते हैं, आज के लिए, अगले वीडियो में हम आगे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, तो यहाँ पर क्या है हमारे पास, 5.7809-1.4567-2.345, अब माल लिए इस क्वेश्चन को हमें स्वाल्प करना है, तो सबसे पहले हम डेसमेल वाले, सबसारे लाइक डेसमेल से हैं, नहीं लाइक डेसमेल से नहीं हैं, यहाँ पर 0 लगाना पाईगा, तो सबसे पहले हम पोजेटिव नमर को एड कर जाते हैं, मतलब 5.7809-2.345-1.4567, तो सब्ट्रेक्शन करेंगे, 9 में से 0 को माइस करेंगे, तो 9 आएगा, 0 में से 5 माइस करेंगे, तो 10 माइस 5 हो जागा, 7 में से 4 हमारत 3 हो जाएगा, 4 हो जागा, 5 में से 2 माइस करेंगे, तो 3 हो जाएगा, अब इस में से हमें क्या करना है, 1.4567 को माइस करना है, तो 9 में से हम क्या करते हैं, 7 को माइस करते हैं, तो 2 हो जाएगा, 5 में से 6 माइस मीं होगा, तो 9 हो जाएगा, 15 माइस 6 हो जाएगा, अब 2 में से 5 तो 12-5 हमारा 7 हो जाएगा यह 3 13-4 हमारा 9 हो जाएगा 2 2-1 हमारा 1 हो जाएगा यह रहा solution तो आज के लिए इतने हैं अगले वीडियो में हम वीडियो बसंद आया तो लाइक करें शेर करें चाल सब्सक्राइब नहीं क्या तो सब्सक्राइब करें थैंक यू बबाए टेक क्या